हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें वल्कम तो और यूट्यूब चैनल दोंट फोगिट लाइब सब्सक्राइब और शेर दीडियोज न्यूस्ट्रैक में फिर से एक बार आप तमाम लोगों का स्वागत है और इस्तिक्बाल है न्यूस्ट्रैक देखने वाले तमाम दर्सकों को मैं नहीं साल की हर देख शुपकामनाई देता हूँ और मुबारक बात देता हूँ और दुआ करता हूँ कि आपकी सहत अच्छे हो साल आपकी जोली खुशों से भर जाए और आप हमेशा हमेशा सहत मन्द रहे चलते हैं हेड्लाइन्स की तरफ करनाटक में क्या फिर से दो बारा लॉगडान लगने वाला है यलगाम शहर फिर से अंधेरे में डूब गया है इसकी असल वज़े क्या है माहत्मागान्दी की तोहीन करने की वज़े से काली चरन को ग्रिफता किया गया राखी गुलजार की बात करते हैं खेल की दुनिया में बात करते हैं कि राहुल को ODI का क्याप्टन क्यू बनाया गया न्यूस्ट्रैक चैनल के इलावा आप धेर सारी ताजी ख़बरे हमारे वेबसाइट पे भी आप पढ़ सकते हैं वेबसाइट है www.newstrack-belgam वेबसाइट डिन में दो मर्तबा अपडेट किया जाता है जिसमें सुबा 10 ख़बरे और शाम को ताजा-ताजा 10 ख़बरे उसमें आपको पढ़ने को में लेगी माडर वन्ता दाग वेखु मत्ते आटी-पीसेयर टेस्ट सेटिफिट कोड़ा इरवबसाइट कोंते इंसेस्ट माड़ता जेग विजापुर जिल्येली विदेतरा माराष्टर गहंतकोंडर वोल्ता गड़ी प्रदेश्टेलेले कोड़ा सुमाल हनन्न चेक पोस्टेले माड़ी तारे अधर इत्ती बिढगाम जिल्येले कोड़ा आग बेखु मत्तु कट्ट नीट आगे आग बेखु केलो प्रयान करिगे सल्पा तुन्दर आग बोदा आदरे नम्म करनाटका राज्यद जन्र आरोगे द्रिश्टींदा विशेश वो बिढगाम जिल्ये आरोगे द्रिश्टींदा इक्रमा अनिवार इदे माड़ता आगे अधल्लदे करोना इदरली क्यावला नाव निर्बंद आष्टेयाला तैयारी नीकुड माड़बक्का गिदे कलदबारी आक्सिजेन कोरते निदे अधुनना नीक्सो सल्वागी इगा आगले सम्बन्त पोट्ट आंता आक्सिजेन कंप्णिकल को मातनाडी आष्टेयला आउसिदीन क्या अधल्स अधुननन इधुननना इवल्या आख्सिजेन कोरते नीक्सो सल्वागी नाव न माड़बक्का गिदे द्राइव इग नाले इंदा 15 वर्ष त वर्ष त वर्गेनिदे इदना अत्यंत सिस्तिन इंदा मालदक्की आगले माड़देवे इदु नम्म एंग्स्टर्स स्वरक्षदा चत्र वगले तरवेकों थेली नम प्रदानमंत्रिकला उन्द निन्नाय इनिदे अई 30 तारीककु अबाव 60 प्लस को मर्विडे आर इदरे अवे खुड़ा इंद सिद्धेटेगले राजय मटड़देली नाऊ तवित कुंड़दे वे अधु ना कर्ट्ड़नी टैक पल्लने नमाड़्ते अदरबगे नाले नाड़े नाड़े दरले वन तिर्मानों अधु करोना यावरीती बिहवाक्त दे विशेश वाक्त बेंग्वुर नेल बाला दूड़ प्रमान दल्लिए यल्लावनों गम्मनिसी मुद्धिन तिर्मानूनुमा बेंग्रवरी के नवर टप्र रूल्स वेना दूड़ नूड़ नुड़ नुड़ी नाव नम निल्वु बालस पस्ट्वा गिदे इन्द लह लाग्डो नागितो अन्ग बार्दो वांता इगा कट्टू निट्रिन क्रमात दे जना अधिक्स हेकर कोट्रे अवर भेले आर्त जना इंदक सकार कोट रागला जना सकार कोट्र अति अच्छा अगा अन्योर है थे तरबार दूंड़ उन्द अंदू नई पूरबाव एगा और विडिता गंडे तुबागो ये इदर नाले नाले दर ले इदर दो उन्द बिलवन के नुर कोंडो उन्द तिर्मानों नमाटगे अब दीख रही हैं एक नॉर्मल सी हो गई है यानि लाइफ बैक टो नॉर्मल हो गई थी लेकिन ओमिक्रॉन जो कोविड-19 का नया वैरियंट है फिर से अपने खतरनाक पंजा फैला कर हमारी जिंदगी में आ गया है इससे लोग बेंते परिशान भी है और खौफ जदा भी है बेट्स अवेलिबर होना चाहिए और तमाम दुसरे मेडिकल फैसिलेटीज हास्पिटल में होना बहुत ज़रूरी है इस बात को मद्दे नजर रखते हुए हमें ज़रूरी है कि तमाम हेल्थ फैसिलेटीज तमाम पारा मेडिकल का भी इंतेजाम होना बेहंतिया ज़रूरी है लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम लॉक्डॉन लगाने वाले हैं लेकिन कोमिकरॉन से लिपटने के लिए तैयारयां बेहंतिया ज़रूरी है इनाटक रियासत के बैंगलोर में कोमिकरॉन वबा की वज़े से 144 नाफित किया गया था जहां पे 4-5 लोग ही किसी जगे रुख सकते हैं इसका असर यह हुआ कि नौजाओन तबका जो नए साल का जश्न मनाना चाता था बहुत से अफराद जो नए साल का और क्रिस्मस का भी जश्न मनाना चाते थे 144 कलम की वज़े से होटेल की थिजारत बुरी तरह से मुतासिर हुई आप भीग रही हैं आप दीख रही है कि वेलगम शहर डिस्टम्बल एक तारीक से दस तारीक तक दुलन की तरह सा जावा था हर रास्ता हर सड़क की मरम्मत की गई थी स्पीड ब्रेकर भी लगाए गयते रास्ते के दोनों तरफ कैट आई भी लगाए गयते और यहां तक के स्वील हॉस्पिटल को भी रंग के आ गया था हर जगे पोलीस ही पोलीस नदर आ रही थी सिगनल भी बराबर काम कर रहे थे हर ट्राफिक सिंगल बराबर काम कर रहे थे गांधी नगर के पास जो एक ब्रिज है उसकी नीचे तीन-तीन ट्राफिक पॉलिस वाले ठहरे वे थे और ट्राफिक को कंट्रोल कर रहे थे लेकिन ये सब बातें इसलिए की जा रहे थी कि 10 डिसमबर से बेलगाम शहर में विंटर सेशन शुरूने वाला था और बहुत से विए पी बेलगाम आने वाले थे हर चीज का ख्याल रखा जा रहा हर जगे से ट्राफिक को डाइवर्ट किया जा रहा था और केली से लेकर लिंगराज कॉलिज तक 3 किलोमेटर के एहते में किसी को पार्किंग के लिए अलाउड नहीं किया जा रहा था स्ट्रीट लैंप्स जो कई सालों से बन थे लेकिन एक डिसमबर से स्ट्रीट लैंप्स जलना शुरू हो गए लेकिन नजारा सिर्फ चंद दिन था अब फिर से ना ट्राफिक कंट्रोल करने के लिए पॉलिस है और ना ही सिगनल बराबर से काम कर रहे हैं हाला कि हमारे अवाम के लिए तमाम सहुलती होने चाहिए जो अपने गाड़े खून पसीने की कमाई टैक्सिस में अदा करती है जब भी आप गाड़ी लेते हैं स्कूटर लेते हैं साइकल लेते हैं या कोई चीज खरीदते हैं तो हमें टैक्स अदा करना पड़ता है और टैक्स का फाइदा कौन उटा रहे हैं क्या हमारी आवाम इस tax का फाइदा उटा रही है क्या आवाम को तमाम सहलते महिया की जा रहे है जिसके वो हगदार है या वो लोग हैं जो वी वी आईपी है क्या उनके लिए तमाम सहलती ही सिर्फ है हम Municipal Corporation से और हकोमत से गुजारीश करते हैं कि अवाम को भी वही तमाम सहुलत ही दी जाए जो VVIP के लिए दी जाती है शिफा को है जहाँ शफा भी है वहाँ शिफा को एक अनमोल आयरवेदिक दवा सर्दी, सरदर्द, सुकाम, बदन दर्द, गले की खराश, दान दर्द और पेचिस में बहुती मुफीद और शिफा बक्ष है महतमा गांदी, Father of the Nation एक बहुत बड़ा नाम है और भारत की इतियास में उनका नाम बहुती एहतराम सी लिया जाता है भारत को आज़ाद करने में महतमा गांदी का एक बहुत बड़ा किरदार था भारत में सब बातें खौब через होगी है और किसी का भी आतराम नहीं किया जाता ना किसी मजभड का आतराम किया जा रहा है ना किसी अहँ शक्सियत का आतराम किया जारा है ऐसा ही वाका 30 डिसमबर को 36 गड़ में जन्सा मूनकत किया गया था जिसका नाम था धर्म संस्थ इस धर्म संसत में बहुत से संतों ने हिस्सा लिया और जम कर दूसरे मजाहिब के खिलाव जहर उगल दिया और इसमें नाम है संत महराज काली चरन काली चनल ने तो सभी हदें पार की और माहत्मागाधी जी के खिलाफ ऐसे ऐसे अलषास का इस्तिमाल किया कि पूरा भारत शर्मसार हो गया माहत्माधी एक बहुत बड़ी परस्नलिटी है, माहत्माधी एक बड़ी सेक्षियत है अमेरिका के माजी सदर डोनल्ड टरम जब भारत के दोरे पे आये थे तो दिल्ली में माहमागादी के कबर पर हाजरी दी और उन्होंने चरका भी चलाना सीखा था लेकिन भारत की दिश्या आजकल ऐसी हो गई है कि कोई भी किसी को कुछ भी कह सकता है और हालिया हकूमत उनकी तरफदारी करती है अली चरन को Рाइपूर के खजारों से गृफदार किया गया और आधालत में पेश किया हुझ़ूम आधालत के बाहर था और तरहे तरहे के नारे लगा रहे थे हाली चैनल को रिहा करने की दोहाई दे रहते इस बात का भी आईलान किया गया कि अगर कोई शक्स ये आई एमेम के सदर को गरिफतार करता है तो हम उसे 22 लाक रुपे बतुर इनाम देगे रुपी में हालीय सरकार की साग को बचाना बहुत ही मुश्किल हो गया है आने वाले साल में क्या-क्या हालात बदलेंगे ये वक्त ही बताएगा नाम बदलने का सिंसला फिर से शिरू हो चुका है और यूपे में बहुत से जगों का नाम बदला जा रहा है और इसमें एक नाम है अकबर इलाबादी का अकबर इलाबादी का नाम ताले में इदारों के तमाम वेब साइट पे बदल दिया गया है और इसके साथ ऐसी कई उर्दू के मश्यूर सेक्सियोंदों का भी नाम बदल दिया गया है में दो और नाम है एक नाम है राशीक इलाबादी और शेख इलाबादी इन नामों को सिंसिला कब तक बदलता रहेगा क्या नाम बदलने से हमारा मुल्क के तरकी करेगा ये किसी के समझ में नहीं आ रहा है मद्या परदेश खांडवा के करीब एक रेले स्टेशन है जिसका नाम है राशीक नाम जल्दी बदला जाएगा प्राइम के गराफ दिन बदिन यूपी में बढ़ता जा रहा है और हमने कई मर्दबा इस बात का जिकर किया है कि वहाँ जर्म हर रोज और इस तरह से जर्म होते हैं और उसके यहाँ पर जिकर करना भी हम मुनासिब नहीं समझते हैं बात यूपी कि है जहाँ पर एक शक्स ने अपनी बीवी की ना कुलाड़ी से काट दी कुलाड़ी से काटनी की असल वज़े यह है कि बीवी ने शरापीने के लिए पैसे देने से इंकार कर दिया यह खबर जैसे पूरे गाउं में फैल गई तो गाउंवाले ने पूलिस को इतला की और उस मुझरिम को ग्रिफतार किया गया बात करते हैं फिल्मी दुनिया की फिल्मी दुनिया में आग बात करेंगे राखी गुलजार की राखी गुलजार अपना फिल्मी करियर शुरू किया था जीवन मेरित्यू से और उनके बाद गॉली ओड के दरवाजे एक तरह से खुली राखी गुलजार एक बहुतरीन बेमिसाल बरसाथ के एक रात में अमिता बच्चन के साथ क्याम किया था शक्ती ओफिल्म है जिसमें राकी ने अमिता बच्चन की मा का रोलादा किया था बहुत से लोगों ने उनकी मुखालिफ़त पी की थी और कहा था कि अगर आप मा का रूल कर रहे हैं तो आपके इमिज के लिए एक खत्रा है लेकिन राकी का कहना है अगर काम दिली कुमार के साथ करना हो तो मैं कोई भी काम करने के लिए तयार हूँ राकी अपना जीवन साथी गुलजार को चुना और शादी ज्यादा दिन चलना सकी तक्रीबन तक्रीबन अफिल में दुनिया से रुक्सत हो चुकी है और एक रिटार्ड जिंदगी गुजार रही है। केलों की दुनिया में बात करते हैं केल राहूल की। केल राहूल को ODI इंडिया टीम का कैप्टन चुना गया है। इंडिया और सौत अफ्रे के तरवियन खेले जने वाला पहला टेस इंडिया ने जीत लिया। प्रमक हजाता है इंडिया के फास बॉलर बहुमा श्यमी को जिन्नोंने इसमे उन्होंने पांच विकेल लिये और बहुत जल्द उन्होंने 200 विकेट भी पूरे किये। बहुमस्ट शामे का काइना है कि मेरे 200 विकेट मैं अपने वालिद के नम करता हूँ जिन्होंनों मेरे जिन्दगी में बेहनतिया मेहनत की और मुझे आज भी मेरे वालिद बेहनतिया याद आती है न्यूस ट्रैक पे खबर का सिंचला जारी है तब तक के लिए खुदा हफिज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें जरूर प्रेस कि लिए भी में